वस्ट इडियस के ओल राउंडर आंधुरे रसेल को काले रंग के बैट का इस्तिमाल करने पर प्रतिबंद लगा दिया गया है। के प्लेंग कंडिशन के अनुसार ही था। लेकिन वस्ट इडियस के इस बल्ले बास के बैट से सफेद गेंद पर रंग लग रहा था। सिटने सिकसर्स के सीनियर विकेट कीपर ब्रेट हेडिन ने गेंद पर लग रहे काले रंग की तरफ ध्यान दिलाते हुए आपत्ती दर्च कराई। बिग बैश के प्रमुक एंथोनी अवेरोड ने बताया कि मैच अधिकारियों ने सीए को जानकारी दी कि रसेल के बल्ले का काला रंग सफेद गेंद पर लग रहा था। इसी के चलते हमने आंडरे रसेल को इस बल्ले के इस्तिमाल के लिए दी कई अनुमती वापस ले ली। आपको बतादे कि इससे पहले भी रसेल गुलावी रंग के बैट से बल्ले बाजी करने को लेकर भी चर्चा में आ चुके हैं। इससाल जुलाई में वे कैरेबियन प्रिमियर लीक में गुलावी बैट को लेकर बैटिंग करने उत्रे थे। वस्ट इंडीस के खिलाड़े कुछ अलग अंदास के लिए हमेशा से ही सुर्कियों में रहते हैं। किसी ये नहीं पहले रसेल को इस बैट के उप्यों की इचासा दी थी लेकिन बाद में अपने फैसले को वह आपस ले लिया। वह या भैस शिड़ गई है कि रसेल ने नियमों का उलंगन किया है या नहीं। देखते रहे डीब लाइव।